दोस्तो अगर आपके पास Realme का कोई भी फॉन्स है तो उसके अंदर आपको ये प्रॉब्लम हमेशा देखने को मिलती होगी जैसा कि आप यहां दियान से देखें यहां पर वेटिंग फोर नेटवर्क शो कर रहा है और यहां पर इस तरह की प्रॉब्लम अकसर हमें देखने को मिलती है हमारे Realme के फॉन्स के अंदर दोस्तो यह प्रॉब्लम में मैं इसका सॉलोशन आपको बताने वाला हूं और इस तरह की जो प्रॉब्लम से इस पर काफी सारे कमेंट मेरे पास आ रहे थे जब मैंने एक वीडियो बनायता है इस से पहले कि इस प्रॉब्लम को किस तर करते हैं और जब हमारा फॉन लॉक स्क्रीन मोंड में चला जाता है तो हमारी जो डाउनलोडिंग है वो ऑटोमेटिक स्टॉप हो जाती है या फिर कभी कभी हमें इस तरह का मैसेज देखने को मिलता है हमारे रियल्मी के फॉन के अंदर के वेटिंग फॉर नेटवर्ट तो आप इस तरह की प्रॉब्लम को अगर सॉल करना चाहते हैं अपने फॉन के अंदर तो सिंपली आपको करना क्या होगा इसके लिए कुछ इस्टेफ फोलो करने होंगे चली चली दूस्तों आप बात कर लेते हैं सबसे पहले हम की यूसी ब्राउजर के अंदर हम किस तरह से इ उसी ब्राउजर की जो एप्लिकेशन है उसको प्रेस एंड होल करना है और उसके बाद यहां आपको दो आप्शन शो होंगे सिंपली आपको करना क्या है एप इंफो आप्शन जो है इसको सेलेट करना है और इसे जैसी आप सेलेक्ट करते हैं तो इसके बाद यहां आपको new window open ہوگی जिसमें आपको power saver का एक option देखने को मिलेगा तो simply आपको करना क्या है इस पर click करना है और जैसी दोस्तों आप इस पर click करते हैं तो यहाँ आपको तीन option देखने को मिलेंगे तो simply आपको करना क्या है यहाँ पर पहले वाले option को select करना है अब जैसी दोस्तों आप पहले वाले option को select कर लेते हैं तो select करने के बाद होगा क्या कि अगर आप अपने DC Browser के अंदर किसी भी movies को या किसी भी data को download कर रहे हैं तो download करने के दौरान अगर आप अपने phone को lock screen mood में डाल देते हैं क्योंकि इस तरह की problem थी वह मैंने solve कर लिए अपने phone के अंदर खर चलिए फिलाल मैं इसको अभी pause कर देता हूं इस videos को क्योंकि अभी मुझे की यह download नहीं करनी है कि अब आपको demo दिखाना है तो दोस्तों इस तरह से आप पहली settings को enable करने के बाद अपने किसी भी browser के अंदर आप इस तरह की settings को apply किजिए और apply करने के बाद आपकी जो downloading है वह background में भी आपकी अच्छे से download होती रहेगी और वह stop नहीं होगी जैसा कि अभी आज से पहले आपकी जो downloading थी वह stop हो जाती थी खर चली दोस्तों आप बात कर लेते हैं यहां पर हम second step की तो second step में आपको क्या करना है अगर आपकी problem इस तरह की settings को enable करने के बाद भी solve नहीं होती है तो simply आपको करना क्या है आपको अपने realme के phones के settings माना है और settings में आने के बाद आपको simply आपको नीचे scroll करना है और scroll करने के बाद यहां आपको battery का एक option देखने को मिलेगा तो चलिए खर हम यहाँ पर बैटरी की option को select करते हैं और जैसी है दोस्तों आप बैटरी की option को select करते हैं तो यहाँ आप ध्यान से देखें कि यहाँ आपको smart power saver का जो option है वो आपके phone के अंदर enable होगा तो दोस्तों अगर आपके phone के अंदर downloading की अगर कोई भी waiting phone network या किसी भी तरह की अगर downloading में कोई problem आती है तो simply आपको करने क्या है इसको यहाँ से disable कर देना है हाला कि यह थोड़ी सी हमारी जो power होती है उसको increase कर देता है यानि हमारी बैटरी life है उसको अच्छे सा यह manage कर देता है यह इतना भी खास इससे ज़्यादा फरक नहीं पर था हमारे phone की बैटरी की life पर तो simply आपको करने क्या है इसको यहां से off कर देना है और इसे off करने के बाद जो आपकी downloading का issue है वो solve हो जाएगा अब दोस्तों मैंने आपको दो settings बदा दी चलिए खर आप बात कर लेते हैं अगर आपके phone के अंदर downloading का issue अभी भी आपको देखने को मिल रहा है तो simply आपको करने क्या है इसके लिए आपको नीचे scroll करना है इसी page पर और यहां आपको एक और option देखने को मिलेगा वो सारी की सारी हमारी off हो जाती है यानि कि यह stop हो जाती है automatic अब दोस्तों mostly किया होता है कि हमारे काफी सारी ऐसी application होती है जिनके अंदर हम background में work करते हैं यानि कि हमारे कुछ work ऐसे होते हैं जो कि हम चाहते हैं कि background में वो होते रहें अब sleeping mood अगर आपका enable होगा तो आपकी जो background में जो application है वो automatic stop हो जाएगी और दोस्तों यही वजा है कि हमारे phone के अंदर जो downloading होती है हमारे phone के अंदर जब हम downloading करते हैं UC browser या किसी भी other browser के अंदर तो हमारी movies है या कोई भी extra जो हमारा content है वो automatic stop हो जाता है जब हमारा phone lock screen mood में चला जाता है तो दोस्तों इसके लिए आपको simply करना क्या होगा कि आपको sleeping mood का जो option है आपके phone के अंदर enable है simply आपको करना क्या है इसको यहां से disable करना है जैसी दोस्तों आप sleeping mood को off कर देते हैं इसके अंदर जो downloading की जो problem थी उसका जो issue था वो अब solve हो चुका है खर दोस्तों यहां मैंने आपको जितने भी method थे वो सारे के सारे method आपको बता दिये इन सभी method को apply करने के बाद आप अपने realme के fonts के अंदर जितनी भी issue होते हैं downloading के दोरान वो सारे के सारे आपके solve हो जाएंगे मुझे ऐसी उम्मीद है क्यूंकि दोस्तों मुझे भी इस तरह की problem मुझे देखने को मिल रही थी बड़ यहां मैंने इन सभी settings को apply करने के बाद मेरे font के अंदर जो downloading का issue था वो मेरा solve हो गया चलिए हर दोस्तों अब बात कर लेते हैं यहां पर extra reason के बारे में कि कभी-कभी ऐसा होता है कि दोस्तों हम किसी ऐसी website से कोई भी movies या किसी भी content को download करते हैं जहां downloading जो link होते हैं उनके अंदर issue होता है तो होता क्या है कि जो downloading issue होने के दौरान हमारी जो file होती है same to same issue आपको देखने को मिल रहा है जो कि आपको पहले वाली website पे देखने को मिल रहा था तो दोस्तों यहां आपको इस तरह से मैंने आपको चार बाते बताई जिनको enable करने के बाद या जिनने apply करने के बाद अपने phone के अंदर आप जो downloading का issue है आप उसे solve कर सकते हैं तो खर दोस्तों फिलाल इस वीडियो में सर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीज़े शेयर कीज़े और साथी साथ चैनल को subscribe करना मिलकूल न पूलन तो चलिए फिलाल इस वीडियो को finish करते हैं मिलते हैं ऐसी एक और मज़दार वीडियो के साथ